अध्याई बारह भक्ति योग हर्जुन ने पूछा जो आपकी सेवा में सद्रय तत्पर रहते हैं या जो अव्यक्त निर्विशेश ब्रह्म की पूजा करते हैं इन दोनों में से किसे अधिक पूण माना जाए? श्री भगवान ने कहा जो लोग अपने मन को मेरे साका रूप में एकाग्र करते हैं और अच्यंत शद्धा पूर्वक मेरी पूजा करने में सदैव लगे रहते हैं वे मेरे द्वारा परमसिध माने जाते हैं लेकिन जो लोग अपनी इंद्रियों को वश में करके तथा सबों के प्रति संभाव रखकर परम सक्ते की निराकार कल्पना के अंतरगत उस अब्यक्त की पूरी तरह से पूजा करते हैं जो इंद्रियों के अनभूती के परे है, सर्वव्यापी है, अकल्पनिय है, अपरिवर्तनिय है, अचल्ट तताधू है वे समत लोगों के कल्याण में सनलग में रहकर अंततहा मुझे प्राप्त करते हैं जिन लोगों के मन परमेश्वर के अब्यक्त मिराकार सुरूप के प्रतिया सकते हैं, उनके लिए प्रगती करपाना अत्यंत कष्ट प्रद है देहधारियों के लिए उस शेत्त में प्रगती करपाना सदय जुष्टर होता है जो अपने सारे कारें को मुझे में अर्पित करके तथा अविचलित भाव से मेरी भक्ती करते हुए मेरी पूजा करते हैं और अपने चित्तों को मुझ पर इस्थित करके दरंतर मेरा ध्यान करते हैं, उनके लिए है पार्थ मैं जन्न मृत्यु के सागर से शीग्रू धार करने वाला हूँ। मुझ भगवान में अपने चित्टो को इस्थिर करो और अपनी सारी बुद्धी मुझ में लगाओ इस प्रकार तुम निसंदे मुझ में सदैवास करोगे हे अर्जुन हे धननजय यदि तुम अपने चित्तु का विचल भाव से मुझ परिस्थिर नहीं कर सकते तो तुम भक्ति योग के विदी विधानों का पालन करो इस प्रकार तुम मुझे प्राप्त करने की चाहा उत्पन करो यदि तुम भक्ति योग के विदी विधानों का भी अभ्यास नहीं कर सकते तो मेरे लिए कर्म करने का प्रयत्न करो क्योंकि मेरे लिए कर्म करने से तुम पूर्ण अवस्था को प्राप्त होगे तो तुम अपने कर्म करने में असमर्थ हो तो तुम अपने कर्म के समस्त फलों को त्याग कर कर्म करने का ससाथ में सित्थ होने का प्रयत्न करो यदि तुम यह अभ्यास नहीं कर सकते तो ग्यान के अनुशीने में लग जाओ लेकिन ज्यान से श्रेष्ट ध्यान है और ध्यान से भी श्रेष्ट है कर्मफलों का परित्याग क्योंकि ऐसे त्याग से मनुष्य को मना शांती प्राप्त हो सकती है जो किसी से द्वेश नहीं करता लेकिन सभी जीवों का दयालु मित्र है जो अपने को स्वामी नहीं मानता और मिच्या अहंकार से मुक्त है जो सुख दुख में संभाव रहता है सहिश्नु है सदैव आत्मतुष्ट रहता है आत्मसयमी है तथा जो निश्चय के साथ मुझ में मन तथा बुद्धी को इस्थिर करके भक्ती में लगा रहता है ऐसा भक्त मुझे अत्यंत प्रिय है जिससे किसी को कष्ट नहीं पहुंसता तथा जो अन्य किसी के द्वारा विचलित नहीं किया जाता जो सुख दुख में भय तथा चिंता में संभाव रखता है वह मुझे अत्यंत प्रिय है मेरा ऐसा भक्त जो सामान्यकारे का लापों पर आशित नहीं है जो शुद्ध है, दक्ष है, चिंता रहित है, समस्त कश्टों पर रहित है और किसी फल के लिए प्रयत्न शील नहीं रहता, मुझे अतिशय प्रिये है जो न कभी हर्शित होता है, न शोब करता है जो न तो पच्टाता है, न इच्छा करता है तथा जो शुब तथा अशुब, दोनों प्रकार की वस्तों का परिच्चा कर देता है ऐसा भक्त मुझे अत्यंत प्रिये है जो मित्रों तथा शत्रों के लिए समान है जो मान तता अपमान, शीत तता गर्मी, सुख तता दुख, यश तता अपयश में संभाव रखता है जो दूशित संगती से सदैव मुक्त रहता है जो सदैव मौन और किसी वी वस्तों से संतुष्ट रहता है जो किसी प्रकार के घरबार की परवा नहीं करता जो ग्यान में दुड़ है और जो भक्ति में संदगन है ऐसा पुरुष मुझे अट्यम्त प्रिय है जो इस भक्ति के अमरपत का अनुसरन करते हैं और जो मुझे ही अपना चरम लक्ष बना कर शद्ध सहित पूर्ण रूपेंड संदगन रहते हैं वे भक्त मुझे अत्यधिक प्रियर्म!